साल 2023 की शुरुवात दिल्ली के अंदर एक बहुत दुखत घटना से हुई है, जिस दिन दुनिया भर में नए साल का जश्न मनाया जा रहा था और एक सामन्य प्रोटोकॉल है कि नए साल के जश्न के दिन आधी रात और उसके बाद तक सडकों पे लोग मौजूद होते हैं जगे जगे पुलिस की बैरिकेडिंग लगना एक सामन्य प्रोटोकॉल है जगे जगे पे चेक पोस्ट पे लोगों की शिनाख्ट करना कोई ड्रिंकन ड्राइविंग कर रहा है शराब पी के गाड़ी चला रहा है कोई भी इस तरीके की सस्पिशियस एक्टिविटी हो रही है ये पुलिस का एक बहुती साधारन प्रोटोकॉल है कि वो 31 दिसंबर की रात को होता है ऐसी रात को दिल्ली पुलिस को रात को करीब 3 बज के 22 मिनिट पे जो कि ये दिल्ली पुलिस का कुद का रिकॉर्ड है एक दुकानदार जो हल्वाई का काम करता है वो फोन करके बताता है कि साथ एक बुलेरो गाड़ी ग्रे कलर की जा रही है जिसके अंदर नगना वस्था के अंदर एक लड़की फसी हुई है और वो गाड़ी 20 से 30 की स्पीड पे चल रही है इसको आप देखें तीन बज के 23 मिनिट की बाद है रात की और वो आदमी उस गाड़ी का पिछा खुद करता है बाइस बार पुलिस को फोन करता है बाइस बार और पुलिस उस गाड़ी को नहीं पकड़ पाती है वो आदमी लगातार उस गाड़ी का पीछा कर रहा है वो गाड़ी वहीं उस इलाके में घूम रही है आगे जाती है यूटन लेके फिर आती है फिर आगे से फिर यूटन लेके फिर आती है पुलिस उनको रंगे हाथों नहीं पकड़ पाती चार बज़के 11 मिनट पर जब क पॉल आती है कि साहब एक जगे लाश पढ़िए क्लड़की की नग नवस्ता में है तो पुलिस उस लाश को बरामत करने पहुंचती है क्या यह दिल्ली पुलिस और दिल्ली पुलिस के सर्गना विने सक्सेना जी जो हमारे उप्राज्य पाल भी है दुर्भागेवर उनके उपर एक बड़ा सवालिया निशान नहीं लगाता हाथसे हो सकते हैं मैं यह नहीं कह रहा कि हाथसा पुलिस ने करवाया होगा मगर ऐसे हाथसे के बाद पुलिस का क्या रवया रहा क्या लीपा पोती की गई उसका एक नंगा उधारण यह पुरा कपुरा मामला है मुझे लगता है कि इससे घटिया और इससे गिरी हुई हरकत कोई पुलिस वाला नहीं कर सकता कि जो आरोपियों का बयान है जो आरोपि अपने बचाओं में कह रहे हैं वो पक्ष दिल्ली पुलिस के बीसी पी हरिंदर कुमार पुलिस का वर्जन बता के दे रहे हैं मैं जानना चाहता हूं आप सब तो पत्रकार हैं बड़े बड़े IAS और IPS तो शायद गाड़िया नहीं चलाते हैं ड्राइवर है उनके पास आप सब तो गाड़िया चलाते हैं मैं भी गाड़िया चलाता हूं एक छोटा सा पॉलेथिन फस जाए आपकी गाड़ी में खर-खर-खर-खर करती है दो मिनेट में जब तक गाड़ी रोक होगे नहीं आपको इरिटेशन होती ही कि गाड़ी में क्या पस गया एक लाश फसी हुई है 12 किलोमेटर तक वो लाश घसीचते हुए ले जा रहे हैं और पुलिस के DCP साहब क्या कह रहे हैं कि गाड़ी का म्यूजिक इतना तेज था कि गाड़ी के अंदर जो पांच अरोपी बैठे थे उन बिचारों को पता ही नहीं चला गाड़ी का म्यूजिक तेज था इसलिए 12 किलोमेटर तक वो रेली निकाल रहे थे 20 किलोमेटर की स्पीड पे इलाके में यूटर्म मार रहे थे उनको पता नहीं चला और जब गाड़ी दे निकल गई तब उन्हें पता चला और DCP हरेंदर सिंग यहां नहीं रुके वो और गिर गए और कहां तक गिरे आप ना पिएगा उनकी गिरावट वो धंकी दे रहे हैं पत्रकारों को धंकी दे रहे हैं कि अगर किसी ने कहा कि इसके अंदर बलतकार का शक है तो पुलिस उनके उपर कारवाई करेगी मुझे लगता है शर्म आनी चाहिए मैं कह रहा हूं इसकी जहां चोनी चाहिए हो सकता है पुलिस की कि या पत्रकारों को दमका क्या जा रहा है की तुमने कैसे कह दिया कि इस लड़की मैं कहा हूं मैं कह रहा हूं हो सकता है इस बच्ची का रे बच्ची हो सकता है इसके साथ रेप की कोशिश हुई हो कैसे कपड़े उतर गए उस सारी बच्ची के उसकी बदन पे एक कपड़ा नहीं था उसकी जो रिप्स है जो उसकी क्या कहते हैं रिप्स को हिंदी में क्या बोलते हैं पसलियां पसलियां तक सड़क पर घिस घिस कर उखड गई थी उसकी पूरी पसलिया भी नहीं है उस बच्ची के शरीर पे नीचे के हिस्से पे मास नहीं बचा पसलिया भी गिस गिस के जो है सड़क पर टूट टूट के गिर गही है और ये कह रहे हैं कि किसी को पता ही नहीं चला बहुत शर्म की बात है और L.G. साब नाओ में घूम रहे आपका सर अगर शर्म से जुग गया होता तो अब तक वो पुलिस वाले बर्खास होके घर पे बैटे होते अब तक DCP को क्यों बर्खास नहीं किया गया अगले दिन अखबार में कबर चप्वाते इतनी बड़ी हत्या हो गई पूरा शहर शर्म से शर्मसार हो गया और आप कह रहे हैं मेरा सर शर्म से जोगया अरे आप एक्शन लीजिए और मैं एक बात और कहना चाहता हूँ ये जो सडकों पे बच्चिया निकलती हैं काम करने के लिए ये कौन बच्चिया है जब अंकिता भंडारी के साथ बलतकार की कोशिश हुई और उसकी हत्या की अपने पत्रकारों को कही थी कि भाईयों ये हमारे आपके घरों की बच्चिया हैं जो काम करने निकलती हैं जो परिवार का पेट पालने के लिए निकलती हैं जो अपना करियर बनाने के लिए सडकों पर निकलती हैं ये कोई बड़े-बड़े नेताओं की बच्चिया नही जैसे अंकिता भंडारी को का गया एक्स्ट्रा सर्विस देनी पड़ेगी निता जी को और एक्स्ट्रा सर्विस देने के लिए मना किया तो उसकी हत्या कर दे गई यह हमारी बेटी भी हो सकती थी तो रात को नीद नहीं है आखको बरकास करना चाहिए कि निको कोई दिल्ली का कोई आइडिया नहीं ये दिल्ली में कबी रहे नहीं इनको दिनी के बारे में कुछ पता नहीं इनको अगर छोड़ दूं सुल्तानपूरी में तो इनको यह नहीं पता कि किस दिशा में नजवगड़ है यह तो यह भी नहीं जानते कि इस जाना है यह वैस्ट जाना है और ऐसे कमिश्णर है कमिश्णर लाला के थुप दिये जाते हैं दिल्ली के ओपर क्या पुलिस केडर इतना निकम्मा है इतना नलायक है कि पहले आप गुजरात आपको अब वह खुलासा करूंगा कि जो भारतिय जंता पार्टी की दिल्ली पुलिस ने अब तक नहीं किया कि यह वो सुल्तान पूरी का स्टेशन है पुलिस टेशन जिसके अंदर आरोपी मनोज मित्तल बंद है और अब तक दिल्ली पुलिस और एलजी साहब की नींद नहीं खुली उन्होंने यह नहीं बताया कि इस के अंदर लीपा पोती क्यों की जा रही है उस बच्ची को इंस लगा हुआ है आप देख सकते हैं उसकी उपर लिखा हुआ है मनोज मित्तल जो कि आरोपी नंबर पांच है और इसी थाने के अंदर बंद है और दिल्ली पुलिस के किसी अफसर ने और एल जी विने सक्सेना ने आज तक ये बताने की हिम्मत नहीं कि यह आदमी भारतिय जं जिन्दा वो खुनी वो बंद है यह है उसका होडिंग और यह है उसका उस दैत्ते का चेहरा देखिए अब तक इस केस में लीपापोती क्यों की जा रही है क्योंकि एल जी साहब को मालूम है कि भारतिय जंता पार्टी के कार्य करता और नेता इसके अंदर संभिलित है और म उन आरोपियों की कॉल डिटेल निकलवाईए और मैं चैलेंज करता हूं विने सकसेना जी को कि उनकी कॉल डिटेल रिपोर्ट निकाल के वो पब्लिक करें अगर है उनके अंदर हिम्मत वो आरोपी लगातार पुलिस के अफसरों और भारतिय जंता पार्टी के नेताओं के संपर्क में थे और चश्मदीद गवाब पौने घंटे तक उस गाड़ी के पीछे पीछे गाड़ी चलाता रहा तीन PCR वेन रस्ते में आई तीन PCR वेन उन्होंने इशारे से दिखाया कि देखोई लास जारी है किसी PCR वेन की हिम्मत नहीं हुई कि उस गाड़ी को रोक के उस फोन कर रहा है पुलिस वालों को और पीछे पीछे चल रहा है उस लाश के तीन PCR वेन रस्ते में मिली उसको तीन PCR की गाड़िया और बेगंपुर वाले को तो इसने बताया कि देखो और PCR वाले उस गाड़ी को रोकने के लिए नहीं तयार थे यह भारतिया जंता पार्टी क सक्सेना ने दिल्ली पुलिस जैसे इंस्टिटूशन को इस हालत में लाके खड़ा कर दिया कि भारतिय जंता पार्टी का नेता हमारी बच्ची को नंगा करके घसीट रहा है और दिल्ली पुलिस की आउकात नहीं कि उनकी PCR उसकी गाड़ी को रोक ले यह हालत करिए एल जी सक्सेना ने दिल्ली पुलिस जैसे इंस्टिटूशन की आप सोची यह सिरु वित्तफाक है कि PCR गाड़ियां आ रही है 22-22 कॉल हो गई को रोकने के लिए तो यार नहीं आज हमारे दिल्ली पुलिस नाम के इंस्टिटूशन की अभी पता चल जाए कि सौरा भार्दवाज के उपर उसका कोई पड़ोसी कंप्लेंट कर रहा है तो DCP साब खुद पहुंच जाएंगे गवाई लिने यह हालत है और एक जोमेटों का डिलिवरी बोई क्या होता है वो बिचारा वैसी डरा डरा घुमता है गरीब आदमी वो बता रहा है पुलिस वालों को कि ऐसा ऐसा वह और पुलिस वाले करें छोड़ दें इसका मतलब पूरे शडेंत्र का जो हिस्सा था वह वहां पे मौजूद एक एक पुलिस वाला एक एक चेक पोस्ट और एक पीसीर वाला था और यह किसी एसेचों की आउकात नहीं है कि वह इतने सारे थाने मैनेज कर ले इतनी सारी पु महोदे के लेवल का ही मामला लगता है कि उप्राज्यपाल महोदे शर्म नहीं कीजिए आपके सर को शर्म से जुकाने में दिल्ली का कोई फाइदा नहीं है आपकी बर्थास्तिगी तुरंट होनी चाहिए और यहां के सचों और डीसीपी को हमेशा के लिए पुलिस से निका काम का नहीं दिल्ली पुलिस क्या वो इस समाज के भी किसी काम करें देखिए फाइयार जो है वो तो ऐसी बनाई गई है जैसे जो आरोपी होते हैं उनका वकील बताए न किसा अब एक काम कीजिएगा इस सेक्शन में दर्थ कर देना तो हमारे लिए आसानी हो जाएगी है उन पुलिस वालों का ऐसा हश्र करता कि कोई आदमी कभी ऐसा सोचता नहीं ऐसा करने के लिए किसी की बेटी किसकी दुर्दशाओं और क्या मुकद्मा दर्थ किया 304 ए 304 हो यह होता है डेथ ड्यू टू नेगलीजियंस मतलब यह है कि भाई सब आप स्पीड से गाड़ उसकी मृत्य हो गई इसको कहते हैं जो सबसे हल्की धारा किसी की मृत्यू पर लगाई जा सकती है वो है 304 ए जिसकी बेल ठाने से हो जाती है कोट जाने की जुरूत नहीं है ठाने में ही जो है उसकी जो है जमानत हो जाती है 304 ए और हरिंदर सिंग को देखो जो डीसीपी ब पर मैं तो इंतजार में हूं है रान हूं मैं वो डीसीपी बोल रहा है कि इन्होंने शराब पिये नहीं पिये इसकी पुष्टी मेडिकल के बाद होगी सारी दुनिया बता रही है कि शराब पिके वो घूम रहे थे डीसीपी को सुगंध नहीं आई उनके मूँसे महक नहीं आई डीसीपी को अफ़ तक उनके मूँसे वो कह रहा है कि उन्होंने शराब पिये नहीं पिये इसकी पुष्टी तो मेडिकल में होगी मगर इस कि कोई कोशिश हुई ना इसके साथ कोई छेड़ चाड़ हुई वो पुष्टी अरेंदर सिंग कर रहा है क्योंकि वह भगवान है और धमकारा पत्रकारों को ट्वीट डिलीट करा है उसने पत्रकारों के कैसे लिग दिया कि तुमने इसके साथ रेप हुआ मगर उन्हें श कोशिश पहले मिनट से चुरू हो गई और जिस तरीके से जिन धाराओं के अंदर इस मुकदमे को दर्ज किया गया मैं शाम से लिकरा हूं और कई अखबारों के अंदर तो एक्सपर्ट्स ने कहा कि यह बहुत घटिया काम है और सीधा सीधा आरूपियों को बचाने की कोश तो कहीं नहीं सोची सब्सक्राइब सामने आ रहे हैं देखिए मैं तो यह कह रहा हूं इसके अंदर बहुत बढ़ी साजिश भाई आप पत्रकार हैं आप लोग क्राइम रिपोर्ट करते आएं आपने कौन सा क्राइम अब तक देखा जिसमें कोई गाड़ी के नीचे फस ग सब्सक्राइब बढ़ाओं था कमाल कर दिया कि चश्मदीद गवाब बता रहा है बीस की स्पीट पर गाड़ी चल रही थी कोई गाड़ी आइवे पर बीस की स्पीट पर चलती है रात को तीन बज़व वह गाड़ी के अंदर उसको ले जाया जा रहा था लास को ठिकाने ल इस्टिकेशन करेंगे और मैं अपनी बेटी को अपनी बेहन को क्या कहके सडक पे जाने दू दिल्ली के कि यह यह खाकी पहन के जो पुलिस अफसर बैटे हैं और इनके उपर ही जो उपराज्येपाल बैटे हैं इनके हवाले हैं उनकी सुरक्षा बहुत शर्मसार करने वाल से यह आप से रिक्वेस्ट करूंगा कि इस केस की आप हर परत में चाहिए इसके अंदर आप ही लोगों से थोड़ी उमीद है कि आप ही कुछ सच निकाल के लेकि आएंगे और आप ही जैसे पत्रकारों ने इस तरीके की वीडियो हमारे लोगों तक पहुंचाई और वो जो बिचारे मिठाई की दुकान का काम करता है वो आदमी जो कहता है मैं हलवाई की दुकान मेरी मुझे लगता है ऐसे लोगों को तो 26 जनवरी पे वीरता का पुरसकार दिया जाना चाहिए कि पांच लोगों के पीछे पीछे उसने एक घंटे तक अपनी गाड़ी लगाए देखें एल जी से हमारी कोई डिमांड नहीं है क्योंकि एलजी के संट्रक्षण के अंदर तो पुलिस इस तरह की हुई है यह तो यह सापका तो संट्रक्षण है उनको हम तो केंदर से डिमांड करेंगी कि एलजी साब को बरखास्त किया जाए देखिए बड़े शर्म की बात है एक दिल्ली के अंदर एक प्लेयर का मामला हुआ था यूपी सरकार की तरफ से वो प्लेयर खेलती थी यूपी की तरफ से रिवार्ड दे दिया गया और कहने ते दिल्ली ने क्यों नहीं दिया और मनोस्तिवारी राखी बंद वाने गये थे उस खिलाडी से और पूरी बीजेपी कि उत्री विटी ट्विटर पे कि अरे खिलाडी का अफमाल कर दिया आज एक खिलाडी और कोच के साथ कि बलतकार करने की कोशिश भारतिय जनता पार्टी के हर्याणा के मंत्री ने की भारतिय जनता पार्टी के मुह में दही जबी हुई है मैं जानना चाहता हूं देश की उन खिलाडियों से जिनके नाम पे दंगल फिल्म बनी थी जो आज भारतिय जनता पार्टी का जंडा उठाए घूम रही है उनसे एक ट्वीट नहीं हूँ अपनी बेहन के लिए उस कोच के उपर दबाव बनाया गया महिनों से कि मंत्री के खिलाफ शिकायत मत कर देना पुलिस ने दवाव बनाया मंत्राले ने दवाव बनाया और आज उसने कंप्लेंट किया तो अगता कुस मंत्री को बरखास्त नहीं किया गया मंत्री संदीब से मौजूद है यह घटना हो गई भारतिय जंता पार्टी चुप गूम रही है किसी को पता ना चल जाए कि हमारा नेता इस पूरे कांड के अंदर शामिल है मुझे शर्म आती है यह कहते हुए कि भारतिय जंता पार्टी के आधीन इस दिल्ली की सुरक्षा व्यवस्ता है इस भारतिय जंता पार्टी द्वारा लगाय हुए LG ना उमें घूम रहे हैं जब उनको उस वक्त उस बच्ची के घर या आप ने अब तक उन अफसरों को बरखास तक नहीं किया आप चोटी चोटी बातों पर लंबी लंबी चिठियां लिखके मीडिया को देते हैं अभी तक आप से कुछ हो नहीं पाया है और हमें कोई उमीद भी नहीं है कि LG साहब इसके अंदर कुछ करेंगे क्योंकि भारतिय आप यह बताईये मैं LG हों अब लीजे और मैंने ही DCP को बोला कि इसके अंदर action नहीं हो ला चाहिए क्योंकि ये भारतिय जंता पार्टी के हैं। इसके अंदर कमजोर धाराओं के अंदर FIR होनी चाहिए, क्योंकि ये लोग भारतिय जंता पार्टी के हैं। भाई पुलिस किसके अंदर आती है, LG साहब के अंदर आती है ना। और अगर वो भारतिय जंता पार्टी को बचाने की कोशिश कर रहे हैं तो LG साहब उनके उपपर एक्षन लेंगे या शाबाशी देंगे इसलिए तो अब तक एक्षन नहीं हुआ अब तक तो वर्दी उतार के उन अफसरों को घर बठा देना चाहिए था एक्षन नहीं होगा क्योंकि वो लोग भारतिय जंता पार्टी के निताओं को बचाने की कोशिश कर रहे हैं और LG साहब यहीं चाहते हैं कि भारतिय जंता पार्टी के निताओं को बचाया जाए शर्म से सर जुकाने को कोई action नहीं कहा जाता action दिखता आप तक अब तक कोई और राज्य होता तो अब तक पुलिस कमिशनर की नौकरी जा चुकी होती और मैं दोबारा कह रहा हूँ यह मामला यह नहीं है कि ग्राइम हो गया ग्राइम तो कई जगे हो सकता है और मैं यह मानता हूँ कि बहुत सारे अफसर दिल्ली पुलिस के कैडर के बहुत-बहुत शांदार अफसर है जो इस तरीके के क्राइम को रोकने में सक्षम होते हैं मगर जहां पे क्राइम हुआ और क्राइम के उपर लीपा पोती की बात हो वहां पे दिल्ली पुलिस के अफसरों को खटकरे में खड़ा करना चाहिए और सक्चे सक्च सजा देने चाहिए